Hello dear student, welcome to my channel. In continuation to last class, today we will start our next topic, effects of oxidation reaction in everyday life. Okay okay, जो लास्ट क्लास में जो हमने oxidation एंड रिडक्शन reaction देखी थी उसी का आगे हम कंटिन्यू कर रहे हैं कि जो आपकी oxidation जो reaction होती है उसका इफ़ेक्ट्स हमारी एवरीडे लाइफ में क्या होता है। ठीक है, तो हम टू इफेक्ट्स देखेंगे। फर्स्ट देखेंगे हम corrosion of metals and second हम देखेंगे रेंसिडिटी। ओके, तो फर्स्ट स्टार्ट करते हैं हम corrosion of Metals. ठीक है, ये वर्ड आपने सभी ने सुन रखा सुन रखा है एंड पढ़ रखा है corrosion of Metals. ठीक है, corrosion of metal actually है क्या? ठीक है, तो जो हमें लास्ट नाइन्थ क्लास में आपने मेटल के बारे में पढ़ा था, जब हमने क्लासीफाई किया था आपके जो भी एलिमेंट्स कंपाउंड हैं जो हैं आपके, ठीक है, उनको हमने क्लासीफाई किया था, तो हमने एक, तो एक पार्ट पढ़ा था मेटल। ठीक है, तो मेटल में हमने एक प्रॉपर्टी पढ़ी थी कि जनरली जो मेटल्स जो होती है वो क्या होती है, उनके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है शाइनी इन नेचर, यानी कि जो मेटेलिक लस्चर जो उनकी प्रॉपर्टी होती है, हमने ये स्टडी किया था। ठीक है, तो हम ये देखते हैं कि कुछ टाइम बाद अगर हम जो हमारे मेटल्स है अगर हम उन्हें कुछ टाइम के लिए क्या करें एटमॉस्फेयर में ऐसे ही एक्सपोज कर दें, मीन्स थोड़े टाइम अगर हम ऐसे ही एटमॉस्फेयर में रख दें तो हम देखते हैं कि थोड़े टाइम बाद जो उनकी जो प्रॉपर्टी है मेटेलिक लस्चर वो क्या हो जाती है, डल हो जाती है। डल होने का मीन्स क्या है, जो उनके अंदर जो लस्चर वाली जो प्रॉपर्टी है वो धीरे धीरे डल होने लग जाती है। ठीक है, तो इस ये जो उनकी जो प्रॉपर्टी जो लस्चर प्रॉपर्टी है जो डल हो रही है, इसी को ही हम क्या बोलते हैं, corrosion of metal. ठीक है, वापस से एक्सप्लेन करूंगा corrosion of metal actually है क्या, कि जो मेटल के अंदर जो प्रॉपर्टी होती है लस्चर वाली, मीन्स एक उनकी सरफेस जो होती है शाइनी होती है, मीन्स उनके अंदर एक चमक होती है। ठीक है, तो जैसे ही अगर हम उस मेटल को थोड़े टाइम के लिए एटमॉस्फेयर में अगर हम ऐसे ही खुला छोड़ देते हैं तो हम ये देखते हैं कि थोड़े टाइम बाद उनके अंदर जो लस्चर वाली जो प्रॉपर्टी है वो ख़त्म हो जाती है। ठीक है, तो ये जो प्रोसेस है इसे ही हम क्या बोलते हैं, corrosion of metal. ठीक है, जनरली ऐसा होता क्यों है, ऐसा इसलिए होता है कि जो आपके मेटल है उसके ऊपर क्या होता है, उसकी जो सरफेस है उस पर ऑक्साइड, कार्बोनेट या सल्फाइड की एक लेयर फॉर्म हो जाती है। ठीक है, या तो ऑक्साइड की होगी या कार्बोनेट की होगी या फिर सल्फाइड की होगी। इसी वजह से क्या होता है, जो लस्चर वाली प्रॉपर्टी है वो गायब हो जाती है। इसी को ही हम क्या बोलते हैं, corrosion. ठीक है, corrosion क्या है, When metal are exposed to atmosphere for a long time, they lose their metallic luster and become dull. ठीक है, because of the formation of oxide, carbonate or sulfide layer on their surface. The formation of these layer on metal surface, it's called corrosion. Okay, तो ये है आपका corrosion. ठीक है, फिर हमने जो एक, एक रिएक्टिविटी सीरीज़ देखी थी, उसमें हमने देखा था कुछ मेटल्स जो होती है वो क्या होती है, हाईली रिएक्टिव होती है, और कुछ जो मेटल्स होती है वो लेस रिएक्टिव होती है। तो यहाँ पर corrosion में भी उनका इंपॉर्टेंस आता है। ठीक है, जो हाईली रिएक्टिव मेटल्स जो हैं उनका corrosion मैक्सिमम होता है। जो आपकी हाईली रिएक्टिव या मोस्ट रिएक्टिव Metals है उनका corrosion ज़्यादा होता है, और जो Metals लीस्ट रिएक्टिव है, लीस्ट रिएक्टिव Metals कौन कौन सी आपकी गोल्ड एंड प्लेटिनम, वो क्या होती है जनरली अनअफेक्टेड होती है corrosion से। क्यों? क्योंकि वो लीस्ट रिएक्टिव है, वो नोबल है एक तरह से, वो रिएक्ट नहीं करती है। ठीक है, तो most reactive Metals corrode to maximum extent, gold and platinum being noble and unreactive Metals are least affected by atmospheric moisture. ठीक है, तो उनका corrosion बहुत ही कम होता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारी एक मेटल आती है सिल्वर। ठीक है, सिल्वर जो है अगर हम देखते हैं कि जो भी हमारे ऑर्नामेंट्स अगर वो सिल्वर के हैं, जब हम उन्हें परचेज करते हैं तो एकदम शाइनी सी सरफेस रहती है, कुछ टाइम बाद हम देखते हैं कि वो क्या होती है, थोड़ी सी ब्लैक ब्लैक हो जाती है, उनके अंदर जो लस्चर है वो थोड़ा कम हो जाता है। तो वो क्यों कम होता है कि उसके ऊपर सल्फाइड की एक लेयर फॉर्म हो जाती है। किस कौन सा सल्फाइड? सिल्वर मेटल है तो silver sulphide A G two S form होता है, जिसकी वजह से क्या होता है उसकी जो लस्चर है वो कम हो जाती है। ठीक है, तो जब भी आपकी सिल्वर जो है वो क्या होती है, अफेक्टेड कम होती है, बट फिर भी अफेक्टेड होती है। ठीक है, silver is affected if atmosphere contains even a small amount of hydrogen sulphide gas. कि अगर आपके एटमॉस्फेयर में हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है तो वो क्या करती है, आपकी सिल्वर मेटल इफेक्ट होती है। क्यों होती है कि एच टू एस गैस जब आपकी सिल्वर से रिएक्ट करती है तो वो किसका फॉर्मेशन करती है, सिल्वर सल्फाइड का। और आज अभी के टाइम में क्या है, पॉल्यूशन इतना है तो वहाँ आपके सिल्वर सल्फाइड गैस प्रेजेंट होती ही होती है। इसी वजह से क्या होता है कि हम देखते हैं कि थोड़े टाइम बाद ऑर्नामेंट्स जो हैं सिल्वर के वो थोड़े थोड़े ब्लैक हो जाते हैं। ठीक है, इसी तरह से नेक्स्ट हमारी मेटल आती है कॉपर। ठीक है, कि हम कॉपर में भी क्या होता है कि अगर हम जब, अ, एकदम फ्रेश कॉपर है, अगर हम उसका कोई कॉपर का एक यूटेंसिल या कोई भी आइटम लेके आते हैं तो उसमें क्या होती है, ब्राउन कलर की शाइन होती है। ठीक है, बट थोड़े टाइम बाद क्या होता है कि हम देखते हैं कि जब वो अगर एटमॉस्फेयर में एक्सपोज्ड होती है तो थोड़े टाइम बाद क्या होता है उसके ऊपर एक ग्रीन कलर की लेयर फॉर्म हो जाती है। ठीक है, यानी कि उसकी जो शाइनी सरफेस है वो कम हो जाती है। तो वो किस वजह से होता है कि जो आपका सिल्वर है वो क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस से रिएक्ट करके क्या करता है, एक बेसिक कॉपर कार्बोनेट फॉर्म करता है, जिसकी वजह से आपकी जो कॉपर जो मेटल है उसका corrosion होता है। ठीक है, तो copper on exposure to humid and moist air containing carbon dioxide gas for a longer duration gets coated with a green layer of basic copper carbonate. अब इसे हम कैसे लिखेंगे, बेसिक है मीन्स सी यू ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, ओ एच आ गया तो बेसिक है, और copper carbonate C U C O three, तो सी यू ओ एच का whole twice twice dot C U C O three, ये आपका फॉर्म, इसका फॉर्मेशन होता है, इसी की वजह से ग्रीन कलर की लेयर फॉर्म होती है। ठीक तो इस तरह से आपका क्या होता है, कॉपर का भी corrosion होता है। नेक्स्ट मेटल हम देखते हैं कि जो आपका एल्यूमिनियम है, ठीक है, जब एल्यूमिनियम को भी हम क्या करते हैं, वो थोड़े टाइम के लिए अगर आपका एटमॉस्फेयर में एक्सपोज्ड है तो उसके ऊपर भी क्या होता है, एक लेयर फॉर्म हो जाती है एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, ठीक है। तो इस ये जो प्रोसेस है एल्यूमिनियम के ऊपर ऑक्साइड लेयर के फॉर्म होना, कौन सी, A L two O three, इसे हम एक बोलते हैं एनोडाइजिंग, ठीक है। इस प्रोसेस का नाम भी है एनोडाइजिंग, ठीक है। यहाँ पर एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है कि पहले अभी जो हमने थ्री एग्जांपल्स जो देखे, two three example silver and copper का, उसमें तो हमने देखा था कि जो हमारे मेटल है corrosion का एक तरह से हार्मफुल इफेक्ट दे रहा है, ठीक है, कि उनकी जो प्रॉपर्टी है वो कम हो रही है। बट एल्यूमिनियम के केस में क्या होता है कि जो ये ऑक्साइड लेयर जो फॉर्म हो रही है ये एक्चुअली क्या करती है, प्रोटेक्टिव लेयर फॉर्म करती है। कि जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो लेयर है ये एक तरह से प्रोटेक्टिव लेयर का फॉर्म करती है। क्या करती है कि जो अब अंदर की तरफ जो एल्यूमिनियम मेटल बचा है उसका फर्दर ऑक्सीडेशन होने से ये क्या करती है, रोकती है। तो एक तरह से ये किसका आ, करती है, प्रोटेक्टिव लेयर का वर्क करती है। तो यही रीज़न है कि जो आपकी एल्यूमिनियम जो है मेटल वो रिएक्टिव मेटल है, बट फिर भी जो यूटेंसिल्स जो होते हैं, मोस्ट ऑफ यूटेंसिल्स जो हैं वो आपके किसके बने हुए होते हैं, एल्यूमिनियम के बने हुए होते हैं, जबकि वो क्या है, रिएक्टिव मेटल है, हाईली रिएक्टिव मेटल है। बट फिर भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि एल्यूमिनियम आपका हाईली रिएक्टिव मेटल है, बट फिर भी उसके क्या होते हैं, यूटेंसिल्स बनाए जाते हैं। क्यों बनाए जाते हैं? क्योंकि जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो लेयर जो फॉर्म हो जाती है वो क्या करती है, as a protective layer work करती है, जिसकी वजह से जो अंदर की तरफ जो एल्यूमिनियम मेटल है उसका फर्दर ऑक्सीडेशन होने से वो प्रोटेक्ट करती है। इसी वजह से जो हम यूटेंसिल्स हैं वो किसके बने होते हैं, एल्यूमिनियम के। When aluminium metal is kept exposed to humid air, a layer of aluminum oxide is formed, Al2O3. This process is called anodizing. This oxide layer actually protects the metal underneath from further attack of atmospheric oxygen and water. That is why even though aluminum is a very reactive metal, utensils are made of aluminum. Okay, next हमारी मेटल आती है आयरन, ठीक है। आयरन का भी corrosion होता है और काफ़ी ज़्यादा होता है, तो उसको हम नेम देते हैं रस्टिंग ऑफ आयरन। मीन्स जो आयरन का जो corrosion है उसे ही हम क्या बोलते हैं, rusting of iron. The corrosion of iron is called rusting, ठीक है। कि जो हम देखते हैं कि ये हमारा एग्जाम्पल जो है आयरन वाला, ये हम मोस्टली हम देखते हैं कि जो आपका हम देखते हैं कि आयरन के जो भी आपके कोई स्ट्रक्चर बनी है, गेट वगैरह या कुछ भी बना है, तो हम देखते हैं कि थोड़े टाइम बाद में क्या होता है, एक रेडिश ब्राउन लेयर फॉर्म हो जाती है, ठीक है। कि जो आपकी जो आयरन की जो एक ग्रे कलर की, डार्क ग्रे कलर की जो एक शाइनी प्रॉपर्टी होती है वो लूज़ हो जाती है और रेडिश ब्राउन कलर की एक लेयर फॉर्म होती है, ठीक है। तो वो क्या होता है आपका रस्टिंग ऑफ आयरन, ठीक है। वो रस्टिंग ऑफ आयरन का मतलब क्या है कि वहाँ पर क्या हो रहा है, उसका ऑक्सीडेशन reaction मीन्स ऑक्सीडाइज हो रहा है, ठीक है, उसका corrosion हो रहा है, ठीक है। तो वो होता है आपका रस्टिंग ऑफ आयरन, ठीक है। रस्ट फॉर्म होता है वहाँ पे, एक रेडिश ब्राउन कलर का एक लेयर फॉर्म होती है। रेडिश ब्राउन कलर क्या है आपका, फेरिक ऑक्साइड या फिर हाइड्रेटेड आयरन टू ऑक्साइड भी हम उसे बोलते हैं, ठीक है। The corrosion of iron is called rusting.
ठीक है। If iron object are left in humid conditions for a longer time they get covered with a reddish brown layer of ferric oxide या फिर hydrated iron two oxide called rust. ठीक है, rusting of iron is a redox reaction. आपकी रस्टिंग ऑफ आयरन जो है वो क्या है, रेडॉक्स reaction है। ठीक है, जैसे ये देखो F E plus O two plus two X H two O means X क्या है यहाँ पे, एन, कोई भी नंबर्स हो सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ देखो कि जो आयरन है, ठीक है, इसमें क्या, इसका क्या बन रहा है, F E two O three dot X H two O means यहाँ पे oxidation और रिडक्शन दोनों हो रहे हैं कि आपका ऑक्सीजन ऐड भी हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पे देखो ऐड हो गया तो oxidation हो गया। ठीक है, rusting damages not only the surface but the whole bulk of iron की जो रस्टिंग है यहाँ पे सिर्फ उसकी सरफेस को ही डैमेज नहीं करती, जो आपकी पूरी मेटल है उसको ये क्या कर देती है, डैमेज कर देती है। तो ये जो हमने जो ये corrosion देखा, मीन्स रस्टिंग जो है ये क्या है, डैमेजिंग है, वेरी डैमेजिंग है। ठीक, एक क्वेश्चन पूछा जाता है कभी कभी छोटा सा कि जो रस्टिंग है उसके लिए कंडीशंस क्या है, तो टू कंडीशंस होती है, first presence of oxygen and second one is presence of water. ठीक है, तो ये था आपका रस्टिंग ऑफ आयरन, या फिर हमने जो मेटल का corrosion है, हमने यहाँ पे फोर टाइप की मेटल का corrosion देखा है। ठीक है, then next हमारे पास आता है प्रिवेंटिंग ऑफ रस्टिंग, कि हम रस्टिंग को किस तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो कुछ हमारे पास मेथड्स होते हैं प्रिवेंट करने के। वो मेथड क्या है, जनरली फर्स्ट मेथड होता है कि by applying grease and oil, applying grease and oil on the expose part of the iron article such as machine parts, कि हम क्या कर सकते हैं कि ऑयल या ग्रीस की हेल्प से भी रस्टिंग को रोक सकते हैं। और ये मेथड हम जनरली कहाँ यूज़ में लेते हैं, मशीन पार्ट्स के अंदर लेते हैं। ठीक, या फिर हम क्या कर सकते हैं, पेंट करके भी हम आयरन आर्टिकल्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। जनरली जब हम वार्निश वगैरह यूज़ में लेते हैं, कहाँ, जैसे ग्रिल्स हो गया, आयरन गेट्स हो गए या स्टील फर्नीचर्स है, इनको प्रोटेक्ट करना है तो हम क्या करते हैं, वार्निश या ऑयल पेंट्स यूज़ में लेते हैं। ठीक है, एक और मेथड है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। ठीक है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग भी एक मेथड है आपका। ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं कि कुछ Metals जो होती है उनकी क्या कर देते हैं, प्रोटेक्टिव लेयर उसके ऊपर प्लेट कर देते हैं बाय यूजिंग इलेक्ट्रोप्लेटिंग मेथड की, मीन्स इलेक्ट्रिसिटी की हेल्प से हम उसके ऊपर क्या करते हैं, दूसरी Metals की। ठीक है, कौन सी Metals, जैसे आपकी क्रोमियम है जो कि क्या होती है, not affected by air and moisture की, जो क्रोमियम है वो आपका एयर एंड मॉइस्चर से अफेक्टेड नहीं होता है, तो हम इसकी क्या करते हैं, लेयर उसके ऊपर डिपॉजिट कर देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट कि हम क्या करते हैं कि कुछ और अदर Metals है, जैसे कि आपकी जिंक जो मेटल है उसको भी हम क्या कर देते हैं, उसकी एक लेयर फॉर्म कर देते हैं। जो आयरन के जो पार्टिकल्स हैं उन्हें हम क्या करते हैं, जिंक से कोट कर देते हैं। कैसे कि जिंक को हम मेल्ट करते हैं, then आपका जो भी पार्टिकल है उसको जिंक के अंदर डिप करते हैं, then उसको वापस कूल डाउन कर देते हैं, तो एक जिंक की एक लेयर फॉर्म हो जाती है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, गैल्वनाइजेशन। ठीक है, तो ये प्रोसेस भी बहुत ज़्यादा यूज़ में लिया जाता है, गैल्वनाइजेशन। ठीक है, enamelling and applying porcelain on the surface of iron. ठीक है कि हम देखते हैं कुछ आ, आपके पार्टिकल्स होते हैं या फिर कुछ हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स हम देखते हैं जिनके ऊपर क्या होता है, कांच की लेयर बनी होती है। ठीक है, या फिर पोर्सलिन की एक लेयर बनी होती है। इस प्रोसेस को हम इनामेलिंग बोलते हैं। इसकी भी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, आपके आयरन पार्टिकल्स को या आयरन के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको प्रोटेक्ट कर सकते हैं रस्टिंग से। ठीक है, Coating the underground iron pipes with a more reactive metal like magnesium, ठीक है, कि हम क्या कर सकते हैं कि जो आपका आयरन के जो पाइप्स है अगर हम उन्हें क्या करें मैग्नीशियम की जो एक लेयर है उसको क्या कर दें, कोट कर दें, तो भी हम क्या कर सकते हैं रस्टिंग को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। या फिर एक मेथड और यूज़ में ले सकते हैं कि हम अलॉयस फॉर्म करें, ठीक है, कि जैसे making alloy with corrosion resistance metal like nickel and chromium की हम क्रोमियम और निकल को की हेल्प से एक अलॉयस फॉर्म करें जिससे भी हम क्या कर सकते हैं रस्टिंग को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ओके, तो ये था आपका, आपका कोरोजन टॉपिक, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे rancidity. Okay, thanks for watching video.